नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे की लैक्सिटोल हस्क ग्रैन्यूल्स का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, लैक्सिटोल हस्क ग्रैन्यून्स को कैसे लेना चाहिए और लैक्सिटोल हस्क ग्रैन्यून्स की वज़े से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं और यह भी डिसकस करेंगे कि लैक्सिटोल हस्क ग्रैन्यून्स को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए Laxitol husk granules का उप्योग कब्स की समस्या को ठीक करने के लिए किया जाता है Laxitol husk granules शरीर की आतों में ज्यादा पानी को सोक कर और स्टूल को नरम बना कर बाहर निकालने में मदद करती है Side effects की बात करे तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में Laxitol husk granules की वज़े से कोई side effects नहीं होते हैं लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में Laxitol husk granules की वज़े से कुछ side effects हो सकते हैं जैसे पेट से गैस निकलना, पेट में दर्ध होना, पेट में भारीपन होना, पेट भरा-भरा हुआ महसूस करना और पेट में एंठन होना आधी साइड इफेक्ट्स लैक्सिटोल हस्क ग्रैन्यूल्स की वज़से हो सकते हैं. अब हम डिसकस करेंगे की लैक्सिटोल हस्क ग्रैन्यूल्स को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है. लैक्सिटोल हस्क ग्रैन्यूल्स को खाना खाने के बाद लेना रेक्मेंडेड होता है. आम तोर पर 18 साल से अधिक उम्र के व्यक्तियों को डॉक्तर 15 ग्राम यानी एक लेने की सलाह देते हैं। लेकिन कब्स की समस्या ज्यादा गंभीर होने पर डॉक्टर लैक्सिटोल husk granules को दिन में दो बार सुभा वशाम को भी लेने की सलाह दे सकते हैं। लैकसिटोल हस्क ग्रान्यून्स की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको लैकसिटोल हस्क ग्रान्यून्स को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे कि लैकसिटोल हस्क ग्रान्यून्स को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। पेट की आतों में रुकावट होने पर, पेट की आतों की कोई सरजरी होने पर और अपेंडिसाइटिस होने पर लैकसिटोल हस्क ग्रान्यून्स को लेना रेक्मेंडे नहीं होता है। इसलिए इन कंडिशन्स में डॉक्तर की सला के बिना लैक्सिटोल हस्क ग्रैनिूल्स को नहीं लेना चाहिए। कब्स की समस्या से बचने के लिए और कब्स की समस्या को ठीक करने के लिए आपको Lactol Husk Granules के साथ साथ हर रोज exercise करनी चाहिए और हर रोज कम से कम आच से लेकर दस गिलास पानी का सेवन जरूर करना चाहिए और कच्चे फलो वस सबजियों का सेवन ज्यादा करना चाहिए। लैक्सिटोल हस्क ग्रैन्यूल्स के डिब्बे को एक बार खोल लेने के बाद, लैक्सिटोल हस्क ग्रैन्यूल्स के उस डिब्बे को दो सब्टाह के अंदर उप्योग कर लेना चाहिए। अभी इसके बारे में परियाप्त डेटा अवेलेबल नहीं है कि लैक्सिटोल हस्क ग्रैन्यूल्स प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को नुकसान पहुचाता है या नहीं। इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका लैकसिटोल हस्क ग्रैन्यूल से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं।